अस्सलाम वालेकुम, this is Chef Naureen Ansari, welcome you in my kitchen of Metro One Muskurati Subha. कैसे हैं? उम्मीद आप लोग सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे, मजे में होंगे। आज हम बना रहे हैं ब्रेकफास्ट सैंडविचेस जो कि सैलेड सैंडविचेस होते हैं। बहुत से लोगों की शिकायत होती है हमारे पास अवन नहीं है, टोस्टर नहीं है, तो हम किस तरह एक चीज़ एंड egg के साथ सैंडविचेस बनाएं। तो चले अभी जिसके लिए हमको चाहिए ये स्लाइसेस है मेरे पास ब्रेड के, ये दस मैंने लिए, ठीक है। चीज स्लाइसेस है, इसमें हमने ऑमलेट बना के रखा हुआ है जिसमें सिर्फ ब्लैक पेपर और सिर्फ सॉल्ट डाल के आपने फेंट के इसको ऑमलेट बनाना है वन टेबल स्पून ऑयल में, ठीक है। चले अब हम क्या करते हैं, ये हमारे पास वन कप मेयोनेज है, इससे मैं डालूंगी ये मस्टर्ड पेस्ट, ठीक है। ये हमने मस्टर्ड पेस्ट डाला, इसको हमने मिक्स किया इस तरह से, ठीक है। अच्छा ये मेरे पास ब्रेड स्लाइसेस हैं, इसको मैं इस तरह लगाऊंगी इसके ऊपर ये, क्योंकि बहुत मजे के ब्रेकफास्ट सैंडविचेस बनते हैं, ये बच्चों के लंच बॉक्स के लिए भी बहुत अच्छे हैं और ये बहुत जल्दी बनते हैं। अच्छा ये ऑमलेट का एक पीस इसके अंदर यूं जाएगा, ठीक है। ये एक सैलेड का पत्ता है, इसके अंदर यूं जाएगा। और ये चीज स्लाइस है, चेडर चीज आप लोग ले सकते हैं, मोज़रेला चीज आप लोग ले सकते हैं, whatever you have available at home. हमने इसमें भी थोड़ा सा मेयोनेज और मस्टर्ड का मिक्सचर लगाया, क्योंकि बहुत ऑफिस गोइंग जो लोग होते हैं उनके लिए सुबह सुबह वाइफ्स ये बनाए, बहुत ज़बरदस्त रख, रख, होता है ये सैंडविच और बहुत जल्दी बनता है। अच्छा ये मैंने प्री हीट कर लिया था, इसमें मैंने वन टेबल स्पून बटर डाला है। अब मैं ये सैंडविच इसके अंदर यूं डाल दूंगी, एक के बाद एक हम बनाते जाएंगे। और ये बच्चों के लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि आप अक्सर माएँ बहुत परेशान होती है कि हम बच्चों को लंच में क्या दें, तो बच्चों को आप लोग ये बना के दें, ये बहुत ईजी भी होते हैं, बहुत अच्छे भी होते हैं और हेल्दी। हम लोग पैसे दे देते कि चले कैंटीन से ले लेंगे, no please don't do that. बना के दें, वो ज़्यादा टाइम तो लगता भी नहीं है, बहुत कम टाइम में ये सारी चीज़ें बन जाती हैं, ठीक है। अब हम इसमें चीज़ स्लाइस ऐड करेंगे इस तरह से। कुछ लोगों के घर में अवन्स नहीं होते, वो लेडीज़ बहुत परेशान होती हैं कि हम क्या करें। ये मेरे पास एक रिक्वेस्ट आई थी, तो मैंने कहा कि चलें आज हम जिनके घरों में अवन्स नहीं होते तो हम ये बना लेते हैं। चलिए ये हमने एक और बनाया, हम एक और बना लेते हैं, फिर हम इसको टर्न कर लेंगे, फिर इसको हम काट देंगे। इसको फ्रूट्स के साथ सर्व करें, थोड़े से इसमें नट्स रख दें, थोड़ा सा अच्छा सा ब्रेकफास्ट हो जाता है, हेल्दी भी और अच्छा भी लगता है। ये हो गया हमारा एक और सैंडविच। चलिए ये हमारा हो गया, ठीक है। इसमें हम और लगा देंगे। ये हमने इस तरह इसको किया और ये हम इसमें रखते हैं। अब हम इसको थोड़ा सा हम इसका फ्लेम बढ़ाएंगे, ज़्यादा नहीं, तो नीचे से हमें सिर्फ इसको गोल्डन ब्राउन का टच देना है।
क्योंकि हम इसके इसके अंदर चीज़ है तो वो चीज़ भी मेल्ट हो जाएगा आराम से। इसको थोड़ा सा प्रेस करते रहा करें ताकि इसका जो चीज़ है वो आराम से इसमें मेल्ट हो जाए। और ये बहुत माउथ वाटरिंग सैंडविचेस बनते हैं, बहुत ज़्यादा जूसी भी बनते हैं। ये हमें थोड़ा सा इसको हैंड से प्रेस करना है क्योंकि सिर्फ हमने इसका गोल्डन कलर चाहिए, लाइक this. अच्छा, ये ये वाहिद सैंडविचेस जिसमें हम लोग कॉर्नर्स को नहीं काटते, इसके एजेस को बिल्कुल नहीं काटेगा क्योंकि इनका एजेस का ही टेस्ट होता है। तो इसे क्रिस्पी, क्रंची एंड जूसी किस्म के सैंडविचेस बनते हैं ये। पहले हमने इसको भी पलट दिया, थोड़ा सा ये नीचे से भी गोल्डन ब्राउन हो जाएगा। हम ये टी टाइम में भी यूज कर सकते हैं। जल्दी जल्दी ब्रेड सबके घर में होता है, चीज भी होता है, एग भी होता है, जल्दी से आप टी टाइम स्नैक्स बना सकते हैं। बच्चे खेल के आते हैं तो उनको ये बना के दीजिए आराम से। ओके, तो आप आराम से बच्चे खेल के आते हैं, उनको भूख लगती है, कुछ भी क्रेविंग्स होती है शाम की कि मामा कुछ बना दें, ये कर दें, नगेट्स बना दें, ये कर दें, आप ये बना दें, ये बहुत अच्छे होते हैं। चलें, अब हम ये इसको हम थोड़ा सा हम टर्न करेंगे, हम इसको निकाल लेते हैं। ये हमारा नीचे से भी ब्राउन हो गया है और ये देखें बिल्कुल इसका ऊपर से क्रिस्पी क्रंची सा टेस्ट आ रहा है। टेस्ट तो नहीं आ रहा लेकिन लुक आ रहा है। टेस्ट तो हम जब करेंगे तो आपको पता चलेगा जब आप लोग बनाएंगे इसको। फिर हम इसका फ्लेम ऑफ करते हैं, फिर हम बाकी के थोड़ी बाद में बनाएंगे। हम इसको कट कर देते हैं। इसको हल्का हाथ से प्रेस कीजिएगा ताकि आराम से कट हो जाए। इसमें शार्पन नाइफ की ज़्यादा ज़रूरत होती है। शार्पन नाइफ से और सरेटेड नाइफ हो आप लोगों के पास तो ये बहुत अच्छे कटते हैं। अगर आप नॉर्मल नाइफ से काटेंगे तो ये क्या होगा, इसका सारा अंदर का जो भी आपने बैटर लगाया है वो सारा इधर उधर हो जाएगा। ये हमारा एक और सैंडविच रेडी हो गया है, इधर सर्व कर देंगे इस तरीके से। हम ये एक और कट कर देते हैं। ये हम इस तरह से भी कट कर सकते हैं, हम इसके इस तरह पीसेस भी कर सकते हैं मिनी। ठीक है, ये हमने यूं किया, ये हमने यूं किया और ये हमारा एक मिनी सैंडविच इधर आ गया करके, एक इधर आ गया, थोड़ा सा डिफरेंस सा। ये हमने एक इधर थोड़ा सा हम कट कर देते हैं हल्के हाथ से, ताकि आप लोग हमें कॉल्स भी कर सकते हैं। जो आप लोगों को मिसिंग हो जाए, हमारे यूट्यूब पे रोज़ डाउन अपलोड होता है प्रोग्राम, आप उधर भी जाके देख सकते हैं। हमें फॉलो, हमें आपका सब्सक्राइब सब्सक्राइब करें, फॉलो करें, हमें कमेंट्स दें, हमें आ, क्या कहते हैं, आ, क्या, <laughs> चलें, ये हमारा हो गया, ये हमारी रेसिपी हो गई कंप्लीट।
अब ये, ये हमारी रेसिपी कंप्लीट हो गई है। प्लीज़ ये do try try कीजिएगा क्योंकि बहुत क्विक रेसिपीज होती हैं, अच्छी होती हैं। चले अब मुझे और मेरी टीम को इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह हम आपसे कल मिलेंगे एक न्यू रेसिपी के साथ।